हारे के सहारे की जय हो। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, दोस्तों, चाहे मर जाना, लेकिन मई माह में यह पांच काम भूल से भी मत करना, वरना पूरी जिंदगी गरीबी, कंगाली और भुखमरी सहना पड़ेगी। भिखारियों के जैसे एक एक रुपए के लिए तरसना पड़ेगा। ऐसी पनौती आप पर लगेगी कि पूरा जीवन केवल रोते रहोगे। आपके साथ साथ आपका पूरा परिवार दो वक्त की रोटी के लिए तरसेगा, क्योंकि दोस्तों इस मई के माह में मंगल के साथ साथ राहु और केतु आपके लिए बहुत बड़ी बड़ी मुसीबतें खड़ी कर रहे हैं, क्योंकि इन तीन ग्रहों का महाप्रकोप इस महीने आपको झेलना पड़ेगा। अगर आपने भूल से भी यह पांच काम मई महीने में कर दिए तो पूरी जिंदगी आपको खून के आंसू रोना पड़ सकते हैं, क्योंकि यह जो समय चल रहा है दोस्तों, आपके लिए बहुत सावधान रहने का समय है, क्योंकि इस समय में आपकी छोटी सी गलती आपके पूरे परिवार के ऊपर भी भारी पड़ सकती है। आपकी एक छोटी सी गलती से शनि नाराज हो सकते हैं। अगर यह मई का महीना दोस्तों आपने संभल संभल कर निकाल लिया और हमारे द्वारा बताए गए यह पांच काम, ये पांच गलतियां नहीं करी, तो आपके ऊपर शनि की इतनी ज्यादा कृपा बनेगी कि आपकी सात पुश्तें भी बैठे बैठे धन खाएगी। इस महीने शनिदेव आपके लिए राजयोग का निर्माण कर रहे हैं। बस आपको मंगल और राहु केतु से बचने की जरूरत है। मंगल और राहु केतु कुछ गलतियों से ही नाराज होते हैं, कुछ गलतियों से ही हमारे ऊपर परेशानियों का बोझ डालते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप उनको, यानी कि मंगल के साथ राहु केतु को शांत रखें और शनि के साथ साथ उनकी भी कृपा आप पर बरसे, तो इस मई के माह में यह पांच काम भूल से मत करना, क्योंकि यह जो समय चल रहा है पूरे 212 सालों बाद ऐसा समय लौटकर पुनः आपके जीवन में आया है। आपकी राशि के लिए ऐसा समय आया है। दोस्तों, यह मई का महीना आपको पूरी जिंदगी भर याद रहने वाला है, क्योंकि मई के महीने में जो घटनाएं आपके साथ होने वाली हैं, यकीनन वह आपको पूरी जिंदगी याद रहेगी। क्योंकि दोस्तों, शनि आपके लिए राजयोग का निर्माण कर रहे हैं, जिससे आप कम मेहनत में भी काफी बड़ी बड़ी सफलता हासिल कर सकते हैं। लेकिन वहीं दूसरी ओर मंगल राहु केतु आपके लिए परेशानियां भी खड़ी कर रहे हैं। अगर आपने कुछ सावधानी नहीं बरती तो बड़ी मुसीबतों में पड़ जाओगे और फिर दोस्तों इस महीने बड़े बड़े संकट आप पर आने निश्चित हैं। तो आप क्या चाहते हो? इस महीने को अच्छा बनाना चाहते हो या इस महीने को बुरा बनाना चाहते हो? यह आपके ऊपर है कि आप अपने जीवन को किस राह में ले जाना चाहते हैं। अगर आप अपने इस मई के माह को अच्छा बनाना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना, और अगर आप इस महीने को खराब बनाना चाहते हैं, पूरी जिंदगी को बेकार बनाना चाहते हैं, गरीबी कंगाली में गुजारना चाहते हैं, तो यह वीडियो आप छोड़कर जा सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। आगे जो होगा आप उसको फेस कर लेंगे। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मेरे जीवन में सब कुछ अच्छा रहे, शनिदेव के राजयोग का भी फायदा मिले, मंगल राहु केतु भी मुझे नुकसान न पहुंचाएं, तो वीडियो को पूरा का पूरा देखना, वरना कुछ समझ आपको नहीं आएगा, क्योंकि इस वीडियो में वह पांच काम मैं आपको बताने वाला हूं जो इस महीने आपको भूल उसे भी नहीं करने हैं। साथ ही आपको मैं यह भी बताऊंगा कि इस महीने आपको कौन सा वह एक महा उपाय है जिसको तुरंत कर लेना है। एक छोटा सा महा उपाय बताऊंगा इस वीडियो में, जिससे शनि का जो राजयोग है वह तुरंत आपके ऊपर एक्टिव हो जाए, यानी कि वह तुरंत आप पर लागू हो जाए और आप जो करे उसमें आपको सफलता मिले। और उस उपाय को करने के बाद शनि की कृपा तो मिलेगी, लेकिन वहीं दूसरी ओर राहु केतु के साथ मंगल भी शांत होंगे और आपके ऊपर कृपा बरसाएंगे। तो वीडियो बहुत खास होने वाली है। वीडियो इतनी शानदार है आज की कि आप दोस्तों अपने जन्मों जन्मों तक इस वीडियो को याद रखोगे और इस मई के माह को याद रखने वाले हो। बस आपको इस वीडियो को लाइक कर देना है। जी दोस्तों, बड़ी मेहनत लगी है इस वीडियो को तैयार करने में, और अगर आप वीडियो को लाइक नहीं करोगे तो मुझे बहुत दुख मिलेगा, मुझे बहुत दुख महसूस होगा, क्योंकि मैं रोजाना आप लोगों के लिए इतनी मेहनत कर रहा हूं ताकि आपका जीवन एक अच्छी राह पर निकले, आपके जीवन में कोई परेशानी ना आए, और फिर भी आप वीडियो को लाइक नहीं करते हैं तो मेरा दिल टूट जाता है। लेकिन मुझे आज पता है कि आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक जरूर करोगे। आपको दोस्तों अपने धर्म का वास्ता है कि वीडियो को लाइक कर दे, और जो भी हनुमान जी का भक्त है, जो भी हनुमान जी में श्रद्धा रखता है, वह नीचे कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली जरूर लिखना। हनुमान जी आपकी हर मुराद पूरी करेंगे और इस पूरे मई के माह में आपको खूब खुशियां देंगे, आपको खूब धन दौलत देंगे, आपका घर सुखी सुखी हमेशा रहेगा। तो बोलिए जय बजरंग बली। और अगर आपके जीवन में कोई समस्या है, कोई परेशानी है, आपको मुझसे बात करनी हो तो दोस्तों निश्चिंत नीचे कमेंट बॉक्स में जाइए और अपने हाथों से अपनी समस्या लिख दीजिए। वहां पर मैं आपकी समस्या पढ़ूंगा और तुरंत आपको जवाब भी दूंगा, आपकी समस्या का समाधान भी बताऊंगा। और एक खुशी की बात आपके लिए यह है कि आपकी सभी समस्याओं का समाधान बिल्कुल मुफ्त में होगा। मैं आप लोगों से एक भी रुपया नहीं लूंगा। तो अभी अभी जाए और अपनी समस्याएं लिख दीजिए। आइए दोस्तों, आज के इस मुख्य वीडियो की ओर बढ़ते हैं। जैसा कि हमने कहा कि आपको इस पूरे महीने यह पांच काम नहीं करने हैं। वह पांच काम कौन से हैं आप दोस्तों सोच रहे होंगे। देखिए, दोस्तों, इंसान जाने अनजाने में अपने जीवन में बहुत से कार्य करता है, जैसे कि सुबह उठता है और रात्रि में सोता है, सुबह उठने से लेकर रात्रि में सोने तक। दोस्तों, यह जो अंतराल है बीच का, इसमें बहुत से कार्य हम करते हैं। कुछ खाना खाते हैं, काम करते हैं, नौकरी करते हैं, किसी से बात करते हैं, पानी पीते हैं, किसी को क्या बोल दिया तो किसी को क्या बोल दिया, कभी क्या कर दिया तो कभी क्या कर दिया। बहुत से काम हम करते हैं। कभी कभी तो हमें पता ही नहीं चलता कि हम क्या कर रहे हैं और हम क्या नहीं कर रहे हैं। हम क्या करेंगे जिसका प्रभाव हमारे जीवन पर अच्छा पड़ेगा और हम क्या नहीं करेंगे जिसका प्रभाव हमारे जीवन पर बुरा पड़ेगा। तो दोस्तों, ये जानना बहुत जरूरी है। दोस्तों, इंसान अपने और अपने परिवार के पेट को पालने के लिए सुबह से शाम तक कई सारे काम करता है। कुछ लोग मजदूरी करते होंगे, कुछ लोग फैक्ट्री में काम करते होंगे, कुछ लोग खुद का छोटा मोटा व्यापार करते होंगे, तो कुछ लोग किसी के दिहाड़ी करते होंगे। दोस्तों, कुछ महिलाएं घर का कार्य करती होंगी तो कुछ महिलाएं घर के कार्य के साथ साथ बाहर का कार्य भी करती होंगी, जिससे वह भी कुछ आमदनी कर सके। इंसान अपने पेट को पालने के लिए रोजमर्रा के जीवन में कई सारे हजारों काम करता है, लेकिन इंसान वह भूल जाता है कि उसको कौन सा कार्य करना चाहिए और कौन सा कार्य नहीं करना चाहिए, क्योंकि कुछ काम हम जाने अनजाने में ऐसे कर जाते हैं जिससे हमारे ग्रहों की चाल होती है वह बिगड़ा जाती है। हमारे कुल देवी देवता हमसे नाराज हो जाते हैं और हमारा भाग्य नष्ट हो जाता है। हमारी किस्मत हमारा साथ नहीं देती है। हम तो समझ नहीं पाते कि आखिर हमारे जीवन में इतना दुख, इतनी परेशानी क्यों आ रही है। लेकिन होता क्या है कि हमारी ही कुछ गलतियों से हमारा भाग्य, हमारी किस्मत सब बेकार हो जाते हैं। भगवान भी हमारा साथ नहीं देते हैं। तो आज हम उन्हीं कामों के बारे में आपको बताने वाले हैं जो इस मई के माह में आपको भूल कर भी नहीं करने हैं, वरना आपकी किस्मत, आपका भाग्य आपसे लूटेगा और आपके घर के कुल देवी देवता के साथ साथ आपके पितृ देवता भी आपसे नाराज हो जाएंगे। तो आइए जानते हैं कि वह कौन से कार्य है। बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, इस मई के माह में पहला कार्य जो आपको नहीं करना है वह है आलस्य। जी हां दोस्तों, इस पूरे महीने आपके ऊपर शनिदेव प्रसन्न हैं और शनिदेव उन्हीं लोगों के ऊपर कृपा बरसाते हैं जो लोग अपने काम को सबसे पहले रखते हैं, सबसे पहले अपना काम करते हैं, सबसे ज्यादा मेहनत करते हैं। उसी के ऊपर शनि बहुत ज्यादा मेहरबान होते हैं और शनि कई वर्षों के बाद आपके ऊपर मेहरबान हुए हैं। तो इसका अगर आपने फायदा नहीं उठाया तो फिर आपका पूरा जीवन गरीबी और कंगाली में ही बीतेगा। इसलिए इस महीने थोड़ी सी देर के लिए भी आलस्य मत करना। जहां आपने आलस्य किया वहां आपका शनि भारी हुआ, और जब शनि भारी होगा तो जितने भी आपके कार्य हैं जो बन रहे हैं, जो आपके जीवन में अच्छा हो रहा है वह भी खराब होगा, और जो पहले से मुसीबतें हैं वह भी बड़ा रूप ले सकती है।
इसलिए इस महीने जितना हो सके अपने काम धंधों पर ध्यान दीजिएगा। आपको मैं बता दूं कि हर काम में एक्टिव रहिएगा। किसी भी काम को आज का कल पर मत टालिएगा कि हाँ कल कर लूंगा, थोड़ी देर बाद कर दूंगा। यह सोच आपके मन में आनी ही नहीं चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि यह महीना मेरे लिए बहुत अच्छा बीते तो थोड़ा सा अपने ऊपर कार्य करिए। अपने मन को भी समझा लीजिए कि इस महीने मेरे को खूब मेहनत करनी है, हर काम में मुझे आगे रहना है, आलस्य नहीं करना है। कुछ लोगों की आदत होती है कि वह आज के काम को कल पर टालते हैं, हर चीज में हाँ बाद में कर लूंगा ऐसे बहाने बनाते हैं। लेकिन इस महीने अगर आपकी यह आदत है तो इसको बदल लेना, वरना यह आदत आपके साथ साथ आपके पूरे परिवार को ले डूबेगी। ध्यान रखिएगा मेरी बात को, मेरी बात को पूरे महीने अपने दिमाग में बिठाकर रखिएगा कि मेरे को हर काम को आगे रहकर करना है, हर काम में मुझे आगे वान बनना है। किसी भी काम को मैं कल पर नहीं डालूंगा, हर काम को उसी समय करूंगा जिस समय करने की जरूरत होगी। जितनी जल्दी हो सके अपने काम को निपटाने की कोशिश करेगा। इससे शनिदेव भी आपसे प्रसन्न होंगे। शनिदेव को भी लगेगा कि हाँ मैं सही इंसान पर अपनी कृपा बरसा रहा हूं, वरना दोस्तों आपका जो जीवन है, जो चल रहा, उससे भी खराब चलने लगेगा। दोस्तों, क्योंकि शनि ऐसा देवता है जो देता है तो छप्पर फाड़ कर देता है, और अगर लेने पर आ जाए तो दोस्तों खून तक ले लेता है, इंसान को पूरा सुखा देता है। इसीलिए आलस्य को त्याग दीजिए, काम टालने की आदत को टाल दीजिए, बंद कर दीजिए, वरना फिर जो आपके साथ होगा उसका जिम्मेदार केवल और केवल आप होंगे। अब दोस्तों मैं दूसरे काम की ओर बढ़ रहा हूं। आशा है मेरी बातें आपको अच्छे से समझ आ रही होगी, और अगर आपको मेरी कुछ बात समझ नहीं आए तो नीचे कमेंट में लिख देना, मैं आपको सभी चीजों को अच्छे से समझा दूंगा। देखिए दोस्तों, अगले काम की ओर बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने आपको पहले ही कहा था कि इस महीने मंगल, राहु और केतु आपसे थोड़ा सा नाराज रहेंगे, क्योंकि आपके अष्टम भाव में और लग्न भाव में इन तीनों का घूमना फिरना आपको परेशान करेगा। और मंगल खराब क्यों होता है, पहले हम ये जान लेते हैं। देखिए, मंगल खराब होने के जो कारण होते हैं वह है अत्यधिक क्रोध करना। अगर आपकी आदत है बहुत ज्यादा गुस्सा करने की, बहुत ज्यादा चिड़चिड़ापन करने की, आपकी आपको आदत है, आए दिन घर परिवार में आपके क्रोध से लड़ाइयां होती हैं, हर किसी को कुछ भी आप बोल देते हैं, अनाप शनाप हरकतें करते हैं, तो दोस्तों आपका मंगल खराब होना निश्चित है। वहीं अगर आप मांसाहारी हैं या फिर आप शराब पीते हैं तो भी आपका मंगल खराब होगा ही होगा। पहली जो चीज थी क्रोध, इस महीने अगर आप क्रोध करते हैं तो आपका जो मंगल पहले से भारी है वह और ज्यादा खराब होने लग जाएगा। मंगल इतना खराब हो जाएगा कि आपके ऊपर एक साथ कई सारी मुसीबतें आ जाएंगी।
कई सारी मुसीबतें और पकेगी। इसलिए ध्यान रखना कि इस पूरे महीने क्रोध मत करना और हो सके तो मांसाहारी भोजन भी मत करना, वरना मंगल और खराब होगा और इतना खराब हो जाएगा कि आप कहीं के नहीं बचोगे। वहीं दोस्तों, किसी के साथ छल कपट मत करना। मंगल तभी खराब होता है जब हम कोई गलत कार्य करते हैं, यानी कि किसी को धोखा देना, किसी के साथ गलत कार्य करना, किसी के दिल को ठेस पहुंचाना, चाहे अनजाने में हो या चाहे जानबूझकर, अगर किसी के दिल को ठेस पहुंचाते हैं, किसी को रुलाते हैं, तो इससे आपका मंगल खराब होगा ही होगा। और अगर दोस्तों आपका मंगल खराब हो गया तो अच्छा खासा आपका जो जीवन चल रहा है वह नरक से भी बदतर बन सकता है। इसलिए इस पूरे महीने ना ही किसी का दिल दुखाना है, ना ही गुस्सा करना है। घर परिवार में भी अच्छा माहौल बनाकर रखिए, घर परिवार में खुश रहिए, अपने परिवार के लोगों को भी खुश रखने की कोशिश करिए। उनको जिस चीज से खुशी मिलती है वह चीज करिए। अगर उनको कोई खाना पसंद है, अगर उनको गुलाब जामुन पसंद है, घर के लोगों को तो गुलाब जामुन खिलाइए। अगर आपकी पत्नी है, आपकी पत्नी को कुछ खाना अच्छा लगता है तो उसको कुछ खिलाइए। कहीं बाहर सैर पर जाना अच्छा लगता है तो ले जाइए, बच्चों को ले जाइए, अपने माता पिता की सेवा करिए, इससे मंगल अच्छे प्रभाव देगा। अब दोस्तों अगली चीज की ओर बढ़ते हैं। इससे मई के माह में सबसे ज्यादा और बहुत बड़ा खतरा जो आप लोगों के ऊपर मंडरा रहा है वह है बड़ी दुर्घटना। जी हां दोस्तों, राहु और केतु ये दोनों जब इंसान के ऊपर भारी होते हैं तब दुर्घटनाएं बहुत ज्यादा होने लगती हैं। लेकिन आपके ऊपर तो मंगल के साथ राहु केतु भी भारी है, इसके चलते दुर्घटना होने के योग थोड़े बढ़ जाते हैं। इससे मई के माह में, मई का माह दोस्तों आपको बहुत ज्यादा सावधानी से गुजारना पड़ेगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको इस पूरे महीने किसी भी कार्य में लापरवाही नहीं करनी है और वह कार्य बिल्कुल भी नहीं करना है जिसमें थोड़ा सा भी जोखिम हो। कोई भी जोखिम वाला कार्य आपको नहीं करना चाहिए। जैसे कि अगर आप वाहन चलाते हो तो वाहन बिल्कुल धीरे चलाएं और सुरक्षा के नियमों का पालन करें। इसके साथ साथ जितना हो सके वाहन का इस्तेमाल कम करें, क्योंकि दोस्तों दुर्घटनाएं किसी भी रूप में हो सकती हैं। जरूरी नहीं कि गलती केवल आपकी हो तभी दुर्घटना हो। दोस्तों दुर्घटना कभी भी और कैसे भी हो सकती है, इसलिए जितना हो सके इस समय भारी वाहनों का इस्तेमाल कम करें और कहीं बाहर जा रहे हो तो सुरक्षा के नियमों का पूरी तरह से पालन करें। अगर आप बाइक चला रहे हो तो हेलमेट पहने और अगर आप चार पहिया गाड़ी चला रहे हो तो सीट बेल्ट का इस्तेमाल करें। अब दोस्तों अगली चीज है कि करंट लगने की भी संभावनाएं दिखाई दे रही हैं। दुर्घटना किसी भी प्रकार से हो सकती है। ऐसे में आपको अपने घर परिवार के लोगों का भी ध्यान रखना चाहिए और अपना भी ध्यान रखना चाहिए।
घर में कोई भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है, अगर वह खराब है तो उसे सही करा लें, या फिर आप करंट की चीजों से थोड़ी इस महीने दूरी बनाकर रखें, क्योंकि इस महीने दुर्घटना होने के योग थोड़े ज्यादा हो जाते हैं। ऐसे में करंट हो गया या फिर वाहन की दुर्घटना हो गई, इन सारी चीजों के जो चांस है वह थोड़े बढ़ जाते हैं। इसलिए अपना पूरा ध्यान रखिएगा। और जिस भी चीज में जोखिम हो, चाहे कोई ऊंचाई का कार्य हो या फिर कहीं चढ़ाव यानी कि सीढ़ियां चढ़ रहे हो, तो वहां भी ध्यान रखिए। कोई ऊंचाई का कार्य कर रहे हो तो वहां भी ध्यान रखिए। कोई भी जोखिम वाला कार्य है वहां पर आपको बच बच कर कार्य करने की सलाह देते हैं, क्योंकि दुर्घटना छोटी सी गलती से भी हो सकती है, इसलिए ध्यान रखिएगा। अब इन दुर्घटनाओं से बचने का उपाय मैं आपको बता देता हूं। देखिए, यह सभी चीजें क्यों हो रही हैं, वह चीज तो मैंने आपको बता दी है कि मंगल के साथ राहु और केतु थोड़ी मुश्किलें खड़ी कर रहे हैं। ऐसे में मंगल के साथ राहु केतु को भी आपको अपने पक्ष में करना है। उसका उपाय मैं आपको बता देता हूं। अगर आप दुर्घटनाओं से बचना चाहते हैं तो सबसे पहली बात देखिए दोस्तों, यह दोनों राहु और केतु व्यक्ति की अच्छी खासी चल रही जिंदगी को बहुत खराब कर देते हैं। इसलिए इन दोनों का साथ अगर व्यक्ति को नहीं मिले तो जीवन में बहुत मुश्किलें आती हैं, और यह मई माह भी कुछ ऐसा ही दिखाई दे रहा है आपके लिए। लेकिन इनको हमें साथ में लाना पड़ेगा। साथ में कैसे लेकर आओगे, इसका एक उपाय बता रहा हूं, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। देखिए, जब भी आप वीडियो देख रहे हो, किसी भी तारीख को देख रहे हो, किसी भी समय देख रहे हो, आपको यह उपाय कर लेना है। देखिए दोस्तों, जब भी आप वीडियो देखें और इस वीडियो को पूरा का पूरा देखें और खत्म कर दें, और खत्म करने के बाद आप अपने घर में जाइए, घर के किचन में जाइए और किचन में से दो रोटी ले लेना। जी हां दोस्तों, दो रोटी आपको ले लेना है और आपको जो भी कुत्ते बाहर दिख जाए अपने घर के आसपास, उन कुत्तों को वह दो रोटियां खिला देनी है। जी हां दोस्तों, कुत्तों को वह दोनों रोटियां खिला दें और दोनों रोटियां खिलाने के बाद आपको अपने घर में आकर हनुमान चालीसा का पाठ कर लेना है। कुत्तों को रोटी खिला दी, घर में आकर हनुमान चालीसा का पाठ कर लें। ध्यान रहे, आप साफ स्वच्छ होने चाहिए, यानी कि नहाए हुए होने चाहिए, बासी नहीं होने चाहिए, तभी आप हनुमान चालीसा का पाठ करें। और दोस्तों, आप यह जब उपाय कर लेंगे तो इस उपाय से जो राहु और केतु का प्रभाव है वह कम हो जाएगा, क्योंकि कुत्तों को रोटी खिलाने से आपका जो शनि है वह और मजबूत होगा, और जब शनि मजबूत होगा तब राहु केतु का प्रभाव कम होगा। और जब आप हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे तो उससे भी आपका राहु केतु प्रभाव कम और होने लगेगा। तो दोस्तों, ये उपाय जरूर से जरूर करें। इस उपाय को करने से आपको काफी मदद मिलेगी और राहु केतु का प्रभाव इस पूरे महीने कम होगा। अब दोस्तों, अगली चीज की ओर बढ़ जाते हैं, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा।
दोस्तों, इस पूरे मई के माह में सबसे बड़ी चीज का आपको ध्यान रखना है और वह चीज है किसी भी अनजान पर भरोसा ना करें। इस महीने आपको किसी भी अनजान व्यक्ति पर एक परसेंट भी भरोसा नहीं करना है। अक्सर मैंने कहा है आपको कि किसी अपने पर भी भरोसा ना करें, लेकिन इस महीने आपको पराये लोगों से खास करके बचना है। अपने तो चलो ठीक है, लेकिन पराये लोग इस समय आपको बड़ा खतरनाक धोखा दे सकते हैं, यहां तक कि आपकी जान तक ले सकते हैं। इसलिए अनजान लोगों से बचकर रहें, क्योंकि यह जो योग बन रहे हैं इसमें आपकी राशि के ऊपर बड़ा खतरा है कि कोई भी अनजान व्यक्ति आपको चूना लगा सकता है, आपको वश में करके आपकी जायदाद तक हड़प सकता है। अगर कहीं आप बाहर जा रहे हो, किसी अनजान से मिल रहे हो या फिर कोई अनजान आपसे बात कर रहा है, तो उससे थोड़ी सी दूरी बना लें, क्योंकि हो सकता है वह अनजान व्यक्ति आपको अपनी बातों में बहला फुसलाकर आपका दिल जीत ले या फिर आपके ऊपर वशीकरण कर दे। इससे आप उसके वश में आ सकते हैं और उसके बाद वह अपना खेल दिखाना शुरू कर देगा। आपसे आपका सब कुछ छीन सकता है, आपका पैसा छीन सकता है, आपका धन छीन लेगा, आपकी कीमती चीजें तक छीन सकता है और यहां तक कि आपकी जान तक ले सकता है। इसलिए पूरे महीने अनजान लोगों पर भरोसा ना करें। वहीं दोस्तों, अगर आपके फोन पर किसी अनजान व्यक्ति की फ्रेंड रिक्वेस्ट, यानी कि अगर आप फेसबुक चलाते हैं, इंस्टाग्राम चलाते हैं, व्हाट्सएप का इस्तेमाल करते हैं, तो भी आपको किसी अनजान व्यक्ति से बातचीत नहीं करनी है। कुछ लोगों की आदत होती है कि वह अनजान लोगों से बहुत ज्यादा बातचीत करते हैं, दूसरे शहरों में रहने वाले लोगों से बहुत बातें करते हैं। कुछ मर्द स्त्रियों से बात करते हैं जो अनजान होती है और कुछ स्त्रियां मर्दों से भी बात करती हैं जो उनके लिए अनजान होती है। लेकिन इस महीने आपको यह सब चीजें बिल्कुल नहीं करनी है, क्योंकि कोई अनजान व्यक्ति आपको किसी भी माध्यम से, चाहे फोन का माध्यम हो, चाहे दोस्तों आपस में मिलकर हो, किसी भी माध्यम से आपको चूना लगा सकती है, आपके साथ धोखा कर सकती है, आपकी जान तक ले सकती है। इसलिए किसी भी अनजान व्यक्ति पर इस समय भरोसा करने की भूल बिल्कुल भी मत करना, वरना आपको बहुत बड़ी और खराब कीमत चुकानी पड़ सकती है। आज का दिन आपके लिए लाभदायक रहने वाला है। आपको अपने विभिन्न कामों को समय पर पूरा करना होगा। रक्त संबंधी रिश्तों में मजबूती आएगी। कामकाज पर आपका पूरा जोर रहेगा। आपको किसी उचित अवसर के मिलने की संभावना है। प्रेम जीवन जी रहे लोगों को साथी की बातों में आकर कोई निर्णय लेने से बचना होगा। आपको अपने मन में चल रही उलझनों को लेकर अपने भाइयों से बातचीत करनी होगी। आपका कोई परिजन आपके घर दावत पर आ सकता है।
वरिष्ठ सदस्यों से बातचीत करते समय आप विनम्रता बनाए रखें। जन कल्याण के कार्य पर आपका पूरा साथ रहेगा और आप अपनी जिम्मेदारियों में डील न दें। आज का दिन आपके लिए ऊर्जावान रहने वाला है। मित्रों का विश्वास आप पर बना रहेगा। आपको अपने करीबियों की बातों पर पूरा ध्यान देना होगा। ऑनलाइन काम कर रहे लोगों को कोई बड़ा ऑर्डर मिल सकता है। यदि आपने किसी को धन उधार दिया था तो वह भी आपको वापस मिलेगा। आपके पिताजी का कोई पुराना रोग फिर से उभर सकता है जो आपको परेशान करेगा। आपको किसी काम में आ रही समस्या को लेकर अपने भाइयों से बातचीत करनी होगी। विद्यार्थियों को घूमने फिरने के दौरान कोई महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी। आज का दिन आपके लिए आनंदमय रहने वाला है। आपको बड़ों की बातों को ध्यान से सुनना होगा और आप किसी मनोरंजन के कार्यक्रम में सम्मिलित हो सकते हैं। मित्रों के साथ आप खुशनुमा पल व्यतीत करेंगे। पारिवारिक मामलों में आपकी पूरी रुचि रहेगी। आपको लेन देन से संबंधित मामलों में सावधान रहना होगा। अध्ययन और आध्यात्म में आपका खूब मन लगेगा। आपके व्यक्तिगत प्रयास रंग लाएंगे। आपको किसी की कही सुनी बातों में आने से बचना होगा और आपके अंदर कुछ एक्स्ट्रा एनर्जी रहने के कारण आप प्रत्येक काम को करने में तत्पर रहेंगे। आज का दिन आपके लिए निवेश संबंधी मामलों में अच्छा रहने वाला है। आपके बढ़ते खर्च आपको परेशान करेंगे और आप अपने करीबियों का भरोसा भी आसानी से जीत पाएंगे। आपके साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी। ऑनलाइन काम कर रहे लोगों को सावधान रहने की आवश्यकता है। आपके कुछ विरोधी आपको परेशान कर सकते हैं। विदेश में रह रहे किसी परिजन से आपको फोन कॉल के जरिए कोई शुभ सूचना सुनने को मिल सकती है। आपने यदि जीवन साथी से कोई वादा किया था तो आपको उसे समय रहते पूरा करना होगा। मित्रों, इस समय के अंतराल में आपको ध्यान रखना है कि यदि आप अविवाहित जातक हैं और किसी प्रेमिका की तलाश में हैं तो बहुत जल्द मित्र आपको एक बहुत ही बेहतरीन इंसान मिलने वाला है। वैसे देखा जाए तो यह समय जो है कुछ ज्यादा अलग नहीं रहेगा, थोड़ा सा मिला जुला ही रहेगा। मित्रों, आपको बता देते हैं कि संतान के प्रति आपकी चिंताएं इस वक्त बढ़ रही हैं। साथ ही आपको बता देते हैं कि चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि एक समय के बाद सब कुछ आपके ही अपेक्षा के अनुसार होगा। मित्रों, आप यदि किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और अगर परीक्षा देने भी जा रहे हैं तो आपको सफलता मिलेगी और सफलता मिलने से मन हर्षित होगा, क्योंकि उसका परिणाम बहुत ही खूबसूरत रहेगा। दाम्पत्य जीवन की ओर अगर बढ़ते हुए नजर डालते हैं मित्रों, तो दाम्पत्य जीवन बहुत बेहतरीन इस वक्त बना हुआ है। आपका प्रेमी, आपका जीवन साथी आपको हर संभव सहयोग करेगा। जीवन साथी अपनी बातें आपसे करेगा जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी। और मित्रों, व्यापार में आपको अच्छा मुनाफा हो सकता है, खर्चों में अधिकता रहेगी। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि खर्च बढ़ेंगे, लेकिन घबराएं नहीं। जिस तरह से पैसा खर्च होगा उस तरह से दूसरी ओर से पैसा आएगा भी।
मित्रों, भाग्य मजबूत रहेगा। भाग्य के भरोसे आप इस वक्त रह सकते हैं। पूरी गारंटी है इस बात की। इनकम बढ़ेगी। काम के सिलसिले में आपका समय आप ही के पक्ष में रहेगा। जिस क्षेत्र में आप हाथ डालेंगे, जिस काम में आप हाथ डालेंगे, उसमें से सिर्फ और सिर्फ सफलता लेकर ही बाहर निकलेंगे और प्रेम संबंधों को लेकर आपके लिए यह समय अनुकूल रहेगा। आप दोनों एक अच्छा समय साथ में बिता सकते हैं जहां सिर्फ प्यार भरी बातें होगी और कुछ नहीं होगा। इन बातों में बहुत से वादे आप दोनों एक दूसरे के साथ करेंगे, तो ध्यान रखिए कि वही वादे करें जिन्हें वाकई निभाया जा सके, वरना बड़ी बड़ी बातें करने से रिश्ते नहीं चलते हैं। छोटी छोटी बातों को समझने से रिश्ते चलते हैं। मित्रों, आपका दिन वैसे तो देखा जाए तो बड़ा ही उत्तम रहेगा। रास्ते में करीबी दोस्त से आपकी मुलाकात होगी। जीवन के रास्ते में आप आगे बढ़ेंगे तो आपके अपने चाहने वाले आपको मिलेंगे, जिससे मिलकर आपको खुशी भी होगी। मित्रों, ऑफिस में आपका कॉन्फिडेंस देखकर बॉस आपसे खुश होंगे। अगर किसी नए काम की शुरुआत करने की सोच रहे हैं तो आगे चलकर आपको काफी फायदा होगा। आपको अचानक कहीं से धन लाभ होगा। मित्रों, बता देते हैं कि लव मेट किसी ट्रिप पर जाने का प्लान बनाएंगे, लेकिन अंत में वह ट्रिप किसी चीज को लेकर कैंसिल हो सकती है, तो जिससे आपका मन व्यथित होगा, मन दुखेगा। मित्रों, बता देते हैं छात्रों को पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। मित्रों, यदि आप किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ध्यान रखना है कि भगवान गणेश जी का ध्यान करके, पूजा करके विद्या यंत्र धारण करना है, जिससे आपकी बौद्धिक क्षमता में विकास होगा। आपकी सोचने समझने की मित्रों क्षमता बढ़ेगी। जिन जातकों के नए रिलेशन बन रहे हैं उन्हें धोखा मिलने के आसार है और कोई भी नया कनेक्शन बनाने से पहले सामने वाले के बारे में अच्छे से जानकारी हासिल कर लें। मित्रों, घर परिवार में सब लोग काफी खुश रहेंगे, एक दूसरे से जुड़कर रहेंगे। परिवार में खुशियों में कोई कमी नहीं होगी। जिस खुशी की अपेक्षा आप कर रहे थे वही खुशियां जीवन में आपको मिलने वाली है और परिजनों के साथ उत्तम भोजन की प्राप्ति होगी। मित्रों, कठिन परिश्रम करना आपको आता है और आप करने में पीछे नहीं हटेंगे, क्योंकि भविष्य को यदि आप खूबसूरत बनाना चाहते हैं तो कठिन परिश्रम करना पड़ेगा। भविष्य की योजना बना सकेंगे। नए कार्य की शुरुआत करने के लिए आप विचार करेंगे। प्रॉपर्टी से जुड़ा फायदा भी होने की संभावना है। और मित्रों, ऑफिस या बिजनेस में कोई नई पहल आप कर सकते हैं। अगर आप अपने परिचित और अपने फैसलों लोगों पर थोपने की कोशिश नहीं करेंगे तो आप बहुत आगे बढ़ेंगे। आप अपने हितों को ही नुकसान पहुंचाएंगे ऐसा करके। इसलिए मित्रों, आपको ध्यान रखना है कि बेकार के वाद विवादों से और बेकार की चिंताओं से भी मुक्ति पाने की कोशिश करनी ही है। सामने वालों से केवल इतनी उम्मीद रखें जो पूरी हो पाए। प्रेम संबंधों का अर्थ यह नहीं कि एक दूसरे पर अपनी भावनाओं को जबरन थोपा जाए या सामने वाले को इमोशनली ब्लैकमेल किए जाएं। मित्रों, प्रेमी की भावनाओं को ठेस पहुंचाने से पहले एक बार जरूर सोच लें, क्योंकि प्रेम का रिश्ता ऐसा रिश्ता है जिसमें सिर्फ प्रेम की ही जरूरत होती है। बता देते हैं कि यात्रा से दूर रहना जरूरी है, नहीं तो शारीरिक समस्या के साथ साथ मानसिक तनाव भी बढ़ेगा। मित्रों, क्योंकि यह समय यात्रा के लिहाज से बेहतरीन नहीं कहा जा सकता है। खर्चों में अधिकता रहेगी, इससे जेब पर बोझ रहेगा और परिवार का माहौल भी बढ़िया रहेगा। आपसी बातचीत बढ़ेगी। दाम्पत्य जीवन के लिहाज से दिनमान थोड़ा सा कमजोर है। मित्रों, बता देते हैं कि जीवन साथी का स्वास्थ्य थोड़ा सा खराब रहेगा और प्रेम जीवन में भी किसी बात को लेकर असंतोष की भावना हो सकती है। काम के सिलसिले में अच्छे नतीजे मिलेंगे और नौकरी में बदलने की दिशा में प्रयास करेंगे। मित्रों, प्यार में धोखा मिलने के आसार थोड़े से दिखाई दे रहे हैं। एक समय के बाद आपकी प्रेमिका से मन भर जाएगा, जिसकी वजह से आपका मन दुखेगा। शादीशुदा लोगों की लाइफ में किसी तीसरे व्यक्ति को लेकर विवाद हो सकता है। ये रिश्ता ऐसा है कि यदि आपके बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आया तो रिश्ता टूटना ही है घर के लिए। यह समय संकट भरा हो सकता है। अगर आप किसी रिश्ते में नहीं हैं तो आज का दिन आपके लिए भाग्यशाली है, क्योंकि आप आज अपने प्यार को पा सकते हैं। अगर आप कमिटेड है तो आपका रिश्ता दुविधा से भरा है। आज आप घरेलू कामों की तरफ ध्यान देंगे, खासकर उसकी ओर जो आपके दिल के करीब है। उनके लिए खास खाना बनाएं या कोई रोमांटिक गाना गाएं। मित्रों, बता देते हैं कि कठिन समय का सामना करने और सकारात्मक बने रहने में सक्षम होना महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह जीवन है। जीवन की घड़ी कभी दुख की ओर झुकती है तो कभी सुख की ओर झुकती है। मित्रों, जब चीजें कठिन होती हैं तो चीजों के बारे में अधिक सकारात्मक तरीके से सोचना मददगार हो सकता है और बता देते हैं कि यह समय आपको अधिक आत्मविश्वासी और लचीला महसूस करने में मदद करेगा। इस वक्त आपकी आर्थिक स्थिति बहुत बेहतर बनी हुई है। जीवन में जिन चीजों की मित्रों आप कामना कर रहे थे वही चीजें आपके जीवन में जल्द ही आपको प्राप्त होने वाली हैं और बता देते हैं कि भय, ईर्ष्या और घृणा जैसी नकारात्मक भावनाओं को कम करें, क्योंकि मित्रों इनसे आपकी छवि खराब होगी और कुछ हासिल नहीं होगा। आपको किसी से भी जलन की भावना नहीं रखनी है कि कोई व्यक्ति के जीवन में कोई खुशी आई है तो आपका फर्ज बनता है कि आप भी उसकी खुशी में शामिल होकर उसकी खुशी को दुगना करें, ना कि उसकी खुशी से जले। मित्रों, आप एक बहुत महान इंसान हैं। आपके मन में जलन, ईर्ष्या और घृणा जैसी नकारात्मकता तो आने ही ना दें। बता देते हैं, अचानक आप देखेंगे कि शाम को आपको धन लाभ हो सकता है। और मित्रों, धन धान्य से संबंधित बातों पर आपको गौर करने की जरूरत है, जहां से आप लाभ कमाने में सक्षम हो जाएंगे।
और पढ़ाई की कीमत पर लंबे समय तक घर से दूर रहना आपको माता पिता के गुस्से का शिकार बना सकता है। मित्रों, अब जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ चीजों को तो त्यागना पड़ेगा। या तो आप पढ़ाई लिखाई पर ध्यान दे लो या फिर परिवार पर। आपको अपने करियर के लिए योजना बनाना है और अपनी पढ़ाई और अपनी अन्य गतिविधियों के बीच संतुलन बनाना महत्वपूर्ण है। मित्रों, जीवन में कठिनाइयों को देखने का नजरिया बदलेगा। इस वजह से आपका संयम बढ़ेगा। काम गंभीरता से करने की जरूरत है। वक्त पर काम करें, वरना लोगों की आप पर बढ़ रही नाराजगी नुकसान का कारण बन सकती है। आगे चलकर आपको कई अवसर मिलने वाले हैं। मुश्किलों के बाद कार्यों में सफलता मिलने का संकेत है। संसाधनों की पूर्ति आसानी से होगी। उत्तम समय रहेगा। पुरस्कार मिलने की संभावना है। आय की श्रेष्ठ रहेगी। दोपहर में समय विपरीत परिणाम दे सकता है। अनजान पर विश्वास नहीं करें। यात्रा पर जाने से बचें। कार्य में विलंब होगा। शाम को समय पक्ष का हो जाएगा। किसी संबंधी के साथ पारिवारिक मामलों को लेकर कुछ वाद विवाद हो सकता है, इसलिए विवेक और समझदारी से काम लें। दूसरों की बातों में आकर आप अपना नुकसान कर सकते हैं। बेहतर होगा अपने कामों में ही व्यस्त रहें और अपनी योजनाओं पर ही काम करें। कामकाज ज्यादा रहेगा, लेकिन अपनी कार्य क्षमता और कुशलता से समाधान निकाल लेंगे। नए प्रोजेक्ट में मेहनत के बाद सफलता मिलेगी। अधिकारी से विवाद या झगड़ा हो सकता है। किसी व्यक्ति की मदद करने से पहले अपने काम पर ध्यान देना होगा। आज समय बर्बाद न करें, चुनिंदा अवसर मिलेंगे, इसलिए अपनी काम करते समय सतर्क रहें। पैसों से जुड़ी समस्या है तो उसे सुलझाने पर ध्यान दें।